Hello everyone, आज का हमारा टॉपिक है How to install Ubuntu in Hyper-V on Windows 10 तो वीडियो को शुरू करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास Hyper-V Manager ओपन हो चुका है सबसे पहले क्लिक करेंगे New पे और Select करेंगे Virtual Machine Next करेंगे इस Option को यहां पे आप अपनी Windows का नाम रखेंगे जो भी आपको रखना है तो मुझे Ubuntu स्ट्रॉल करनी है तो मैं इसको लिखूंगा Ubuntu Next करेंगे Generation 1 पे ही Next करते हैं यहां पे आप रेम सेलेक्ट करते हैं मैं फिलाल 3000 सेलेक्ट कर रहा हूं Next करते हैं इसको Internet connection की फिलाल हमें जरूवत नहीं है तो इसको Next करते हैं इस Option में आप बताएंगे की Ubuntu का बात क्या होना चाहिए तो मैं इसको ब्राउस करता हूं और वहां पे सेफ करता हूं जा मेरी और Virtual Machines चल रही है यहां पे एक फोल्डर बना देते हैं Ubuntu Select folder ठीक है यहां पे आप उसका size बताएंगे जो hardest रखनी है तो मैं फिलाल 100 Sorry 100 GB रख लेता हूं Next करते हैं इस Option को अच्छा जी यहां पे मैं एक ISO फाइल सेलेक्ट करूंगा जो के Ubuntu की होगी देख सकते हैं मैंने browse किया है आप देख सकते हैं यह Ubuntu की ISO फाइल है मेरे पास इसको select करूंगा open करूंगा और next करूंगा summary आ गई है एक दफा summary को जरूर read कर लिएगा finish करते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि Ubuntu यहां पे आ चुकी है और अभी यह off है तो इसको start करते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि Ubuntu start हो चुकी है अब हम इसको start करते है Ubuntu का process चल रहा है साथ-साथ मैं इसके अंदर एक network adapter भी add करता हूं तो select किया है मैंने settings को और यहां पे आप देख सकते हैं कि लिखा वार है network adapter यहां जाएंगे और मेरा एक already बनाव है virtual switch जिसका नाम मैंने रखा है external तो इसको apply करते हैं okay Ubuntu का process complete हो चुका है अब हम इसको install करते है install Ubuntu पे click करेंगे यहां पे आप language select कर सकते हैं मैं फिलाल English में करता हूं इसको तो install Ubuntu पे click करेंगे यहां पे आप keyboard का layout set करते हैं तो already select हुआ है English US तो मैं फिलाल इसको continue करता हूं अच्छा जी इस window में आप लोग select करेंगे normal installation इस पे ही continue करते हैं already select हुआ हुआ है erase disk and install Ubuntu यहां पे click करेंगे install now पे continue करते हैं यहां पे आप country select कर सकते हैं तो मैं select कर लेता हूँ Pakistan select हो गया है continue करते हैं यहां पे आपको जो भी नाम रखना है वो आप रख सकते हैं मैं फिलाल इसका नाम रख देता हूँ test और इसका password रख देते हैं 123 123 ठीक है तो इसको continue करते हैं बहुत basic सी installation है इसकी और बहुत जल्दी हो जाएगी जैसे का आप देख सकते हैं इस्टॉलिशन कम्प्लीट हो चुकिये, क्लिक करेंगे रीस्टार्ट नॉप पर जैसे कि आप देख सकते हैं, यूबंटू इस्टॉल हो चुकिये और हमारा जो यूजर जो हमने बनाया था टेस्स वो भी आ चुका है इसको लॉगिन करके देखते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, यूबंटू का इस्टॉलिशन प्रॉसस कम्प्लीट हो चुका है और वो आपके सामने मौजूद है I hope आप लोगे समझ में आयोगा किस तरह से हाईपर वी के द्रू हम यूबंटू को इस्टॉल करते हैं अगर आप लोगे वीडियो पसंद आई तो प्लीज को लाइक कीजेगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, बैल आकन पे क्लिक कीजेगा, ताके मजीद आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो